ये Dav Shree Bhoj 500 ग्राम का स्टैंडअप जीपर का POUCH देख रहे हैं और ऊपर जो दिख रहा है आपको वो 250 ग्राम का है। पहले हमने इनका 500 ग्राम का स्टैंडअप जीपर चाय का POUCH बनाया था और अभी ये 250 ग्राम का बनाया। नारनौल महेंद्रगढ़ हरियाणा से ये कस्टमर है। आप ही की तरह उन्होंने वीडियो देखा, ट्रस्ट किया, मेरे सन से बात की, जो राइट साइड में नीचे मीत परमार का नंबर है वो मेरे सन का नंबर है। बात की, भरोसा हुआ, आगे बढ़े। पहले स्टार्ट किया 500 ग्राम से, 500 ग्राम के स्टैंडअप जीपर के POUCH बनवाए और बाद में ये 250 ग्राम के बनाए। इस वीडियो में आज हम आपको ये साइज़ का, कई बार कस्टमर बोलते हैं साइज़ स्टैंडअप का गलत देते हैं, इतना बाय इतना, ऐसा नहीं होता। ये देखिए ऊपर से नीचे, ये इसको विड्थ बोला जाता है। आमतौर पे सेंट्रल सील में ऊपर से नीचे लेंथ बोला जाता है, लेकिन इसमें ऊपर से नीचे विड्थ बोला जाता है। ये आगे का साइज आप देखिए और पीछे का ये 210 यानी कि 21 सेंटीमीटर, 21 सेंटीमीटर, 21 सेंटीमीटर। और ये स्टैंडअप के अंदर का पोर्शन, ऐसे आप फुटपट्टी डालेंगे तो आपको ये नप जाएगा, ये 4 सेंटीमीटर यानी 40 एम एम। ये 40 एम एम और 40 एम एम ऊपर और 40 एम एम नीचे, यानी 80 एम एम टोटल स्टैंडअप का एरिया हुआ। यानी कि आप ऐसे भी नाप सकते हैं, ये जब अच्छा मोड़ता है वहाँ से आप नापेंगे तो ये 40 एम एम यानी 40 एम एम आगे का, 40 एम एम पीछे का, और 210 एम एम आगे का, 210 एम एम पीछे का। ये देखिए 210 एम एम इक्कीस सेंटीमीटर इक्कीस, यानी 210 एम एम, 210 एम एम, 420 और स्टैंडअप का अंदर का 80 एम एम, और ये हो गया विड्थ, ये 16 सेंटीमीटर यानी कि 160 एम एम। ऐसे ही देखो, अगर ये 500 ग्राम का नापना है, ये जीपर वाला POUCH है, ये जीपर का, तो ये ऊपर से नीचे नहीं, पहले लेफ्ट टू राइट ये हो जाएगा, आड़ा करना पड़ेगा। ये आड़ा करेंगे आपको ये, ये आया 27 सेंटीमीटर यानी 270, 270 एम एम। ये पीछे का वापिस वही आएगा, ये जीरो से रख के आप नापेंगे तो 270 एम एम, सत्ताईस दो चौपन यानी कि 540 एम एम। और ये अंदर का स्टैंडअप का, ये अंदर का स्टैंडअप का है ये 50 एम एम, ये 50 और 50 अंदर का दोनों तरफ से ऊपर नीचे जाता है तो 100 एम एम। ये आप जहाँ से मुड़ता है वहाँ से भी नापेंगे तो ये 50 एम एम, यानी कि ऊपर से नीचे सत्ताईस दो चौपन, फिफ्टी फोर, पाँच सौ चालीस प्लस हंड्रेड, छः सौ चालीस बाई ये हो गया 200 एम एम। यानी कि ये देखिए 270 एम एम आगे, 270 एम एम पीछे, और स्टैंडअप का इनर एरिया 50 एम एम, पचास पचास सौ, यानी कि सत्ताईस दो चौपन, फिफ्टी फोर, पाँच सौ चालीस प्लस सौ, छः सौ चालीस बाय ये 200, ऐसे बोला जाता है। ये देखिए इनके डिज़ाइन होने के बाद ये डिज़ाइन का वर्क पूरा हो गया। उसके बाद सिलेंडर बनाने पड़ते हैं, सिलेंडर सेपरेशन परफेक्ट करना पड़ता है, तब ये परफेक्ट जॉब बनता है। ये 6 कलर का जॉब है, सी एम वाई के प्लस लेकर और वाइट। ये देखिए, ये जो है ये कलर में ये सिलेंडर आपको दिख रहा है, एक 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 कलर छप रहे हैं, सिलेंडर से Printing होता है। ये देखिए, ये लेकर कलर है, लेकर में भी अलग अलग टाइप आते हैं, येलो लेकर, गोल्ड लेकर, रेडिश ले सकते हैं, ब्राउन, मतलब बहुत सारी चीज़ें होती है। आजकल ट्रांसपेरेंसी ज़माना बदल गया है तो इनोवेशन भी अच्छे होते हैं और अच्छी अच्छी चीज़ें मिलती है। आपको चूज़ करना पड़ता है और प्रिंटर पे भरोसा रखना पड़ता है कि वो सही देगा। प्रिंटर पे भरोसा रखने से पहले देखना पड़ता है कि उनका खुद का एक्सपीरियंस वो लेवल का है, और वो लेवल का एक्सपीरियंस तो होता है लेकिन वो यूज़ करते हैं कि नहीं आपके बेनिफिट के लिए बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है दोस्तों। ये देखिए, ये थ्री लेयर का पाउच हो गया, ये बारह Micron Polyester, उस पर रिवर्स प्रिंट हुआ, उसके बाद बारह Micron लेमिनेशन, मेटलाइज Polyester का ये लेमिनेशन होने के बाद ये आपको दिखा रहे हैं कि मेटलाइज फिल्म के साथ लेमिनेशन होने के बाद उसकी जो Printing क्वालिटी होती है वो और निखार पाती है। और ये उसके बाद एलडी फिल्म के साथ लेमिनेशन होता है। ये पॉलिस्टर फिल्म का रोल है, ये पॉलिस्टर का फिल्म आगे जाएगा, गमिंग प्रोसेस होगा, हीटिंग प्रोसेस होगा और ऊपर से नीचे आके आगे से पहले मेटलाइज फिल्म के साथ लेमिनेट किया जाता है और उसके बाद एलडी फिल्म के साथ लेमिनेट किया जाता है। ये मेटलाइज फिल्म के साथ ये दूसरा लेयर हुआ है, यानी दो लेयर। ये पॉलिस्टर प्रिंट होके मेटलाइज पॉलिस्टर के साथ लेमिनेट हुआ, ये दो लेयर हुआ और बाद में एलडी लगेगी, यानी थ्री लेयर। इसमें ये twelve twelve sixty material use किया गया है, पाँच सौ ग्राम में है वो ट्वेल्व ट्वेल्व एटी यूज़ किया गया है। पाउच की जो क्वांटिटी बनती है उसमें कोई भी पाउच में एक लाख से दो लाख के बीच में एक्सपेंस होता है। स्टैंडअप पाउच है तो मिनिमम डेढ़ से दो लाख के बीच में गिनती करना पड़ता है, मिनिमम क्वांटिटी होती है। अलग अलग ढाई सौ ग्राम में पचास साठ हज़ार पाउच, पाँच सौ ग्राम में तो, और उसके सिलेंडर, तो एक सिलेंडर का खर्चा पाँच हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में आता है और साइज़ पे डिपेंड करता है। जैसे ये ढाई सौ ग्राम का साइज है तो उस पर गिनना पड़ता है, पाँच सौ ग्राम का है तो वो साइज से उसका लेंथ, उसका सरकमफेरेंस और उसके बाद कॉस्ट दिया जाता है। डिज़ाइन से लेकर सिलेंडर, सिलेंडर से बाद में Printing, और ये आकर्षक निखार वाला बहुत परफेक्ट पाउच। और एक कस्टमर एक ऑर्डर देता है इतने दूर से, महेंद्रगढ़, नौरल, हरियाणा से Ahmedabad Gujarat में, और ट्रस्ट पाता है, भरोसा होता है, आगे रिजल्ट मिलता है और दूसरा जॉब देते हैं। यही दोस्तों Customer satisfaction बोला जाता है। एक बार कस्टमर हमारे पास आता है, हम बोलते हैं हमारे पास से जाने का नो एंट्री गेट है, क्योंकि हम सेटिस्फेक्शन में बिलीव करते हैं, सिर्फ और सिर्फ आपके सेटिस्फेक्शन में, और आपका सेटिस्फेक्शन ही हमारा अचीवमेंट होता है। आइए हमसे जुड़िए। नीचे लेफ्ट में मुकुंद परमार यानी मेरा नंबर है और राइट साइड में मीत परमार मेरे सन का नंबर है। बात कीजिए, आगे बढ़ते हैं एक साथ ग्रोथ।